Pi का कंसेंसस मैकेनिज्म कैसे काम करता है, ब्लॉकचेन कंसेंसस के प्रकार कितने हैं और उनमें से सर्वश्रेष्ठ कौन है। दोस्तों, क्रिप्टो बनता है ब्लॉकचेन सिस्टम पर और डिस्ट्रीब्यूटेड ब्लॉकचेन सिस्टम में कंसेंसस मैकेनिज्म कहो आम सहमति या सर्वसम्मति प्राप्त करके अगला ब्लॉक बनाने का तरीका जो है वो मेन है, यानी उसका मॉडल सिस्टम उस ब्लॉकचेन का एक प्रमुख घटक है। बोले तो ऑक्सीजन है, सांस लेने में दिखाई नहीं देता पर उसी से जीवन चलता है। वो उस ब्लॉकचेन की इकोसिस्टम में विभिन्न कार्यक्षमता प्रदान करने के लिए बहुत काम का है। मूल रूप से देखा जाए तो यह कंसेंसस मॉडल उस ब्लॉकचेन में उपयोगकर्ताओं के बीच इंटरेक्शन को बढ़ावा देने की नींव के रूप में काम करते हैं। सभी क्रिप्टो जिस किसी भी ब्लॉकचेन पर बने हुए होते हैं उस ब्लॉकचेन का कंसेंसस मैकेनिज्म जानना जरूरी होता है, क्योंकि इससे कम से कम उतना तो पता लगता है कि उस क्रिप्टो की जो कीमत देखने को मिलती है वो सही है या ओवर वैल्यूड है, या फिर एक्सचेंज पर कुछ धनवान लोगों की गेम है। तो ये उस कंसेंसस मैकेनिज्म के प्रकार हैं, यानी ये वो अलग अलग कंसेप्ट है, विचार है जो कुछ साल पहले किसी न किसी प्रतिभाशाली मनुष्य के मन में प्रकट हुए थे और इसी विचारों पर विभिन्न डिस्ट्रीब्यूटेड ब्लॉकचेन सिस्टम और क्रिप्टो का साम्राज्य बना। क्रिप्टो के भक्तों, एक बात सोचें कि क्या पिछले पाँच हज़ार सालों में किसी को भी ये विचार नहीं आए थे? तो इसका जवाब है ज्ञान का विस्तार और फैलाव होता ही रहता है, कभी रुकता नहीं। एक चीज़ में से दूसरी और दूसरी में से तीसरी उभरती ही रहती है। पुराने राजाओं के समय में यह मुमकिन नहीं था। अरे लैंडलाइन टेलीफोन में भी ये संभव नहीं था। कंप्यूटर, मोबाइल और इंटरनेट, इन तीनों चीज़ के मिलन होने के बाद इसकी संभावना दिखाई दी और कुछ प्रतिभाशाली मनुष्यों ने ऐसे कंसेंसस मैकेनिज्म बनाए जिससे भविष्य में पैसे का स्वरूप बदलेगा और पूरे विश्व में लेन देन के तरीके भी बदलेंगे। तो ऐसे कंसेंसस मैकेनिज्म के नाम है proof of work, proof of stake, delegated proof of stake, proof of importance, proof of capacity यानी कि storage, proof of time, proof of activity, proof of authority, proof of burn, Byzantine fault tolerance यानी BFT, proof of networking और प्रूफ ऑफ डिजिटल फुटप्रिंट। इसके अलावा भी नए बन सकते हैं क्योंकि ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती। इनमें से जो प्रचलित हैं उनके बारे में अभी जानेंगे, ज़्यादा टेक्निकल नहीं परंतु आसान भाषा में संक्षेप में समझेंगे। पहला है proof of work. ये मैकेनिज्म वाली ब्लॉकचेन पर बिटकॉइन क्रिप्टो बना है। इसमें एक मुश्किल पजल सॉल्व करने का होता है। जो ये पजल सबसे पहले सॉल्व करता है उसको रिवॉर्ड के तौर पर बिटकॉइन मिलते हैं, बाकी लोगों को कुछ नहीं मिलता। यानी जिसके पास ज़्यादा पावरफुल कंप्यूटर है वो सब लोग बहुत बिजली खर्च करके पजल तो सॉल्व करने का प्रयत्न करते हैं, परंतु उनमें से सिर्फ एक व्यक्ति को रिवॉर्ड मिलता है। तो बाकी लोगों का तो बेकार में बिजली खर्च करने का नुकसान हुआ ना। ऐसे तो लाखों करोड़ों लोग बिटकॉइन की माइनिंग करते हैं, उनमें नुकसान भी होता है। तो कुछ लोग ग्रुप बनाकर पैसों का इन्वेस्टमेंट करके बड़ी पावरफुल सिस्टम बनाते हैं जिससे वो पजल जल्दी सॉल्व कर सके, और ऐसा करके इस पूलिंग से जो बिटकॉइन रिवॉर्ड मिलता है उसको आपस में बांट लेते हैं। इसमें डिसेंट्रलाइजेशन को खतरा है, यानी बहुत लोग एक साथ मिलकर अगर बड़ी माइनिंग सिस्टम लगाते हैं तो सिर्फ उन्हीं लोगों को नए जनरेट किए हुए बिटकॉइन मिलते हैं, तो उनके पास बिटकॉइन प्राप्त करने का सेंटर हो जाएगा। ये तो वही पुराना तरीका हो जाएगा जिस प्रकार सभी देशों में गवर्नमेंट अपनी करेंसी बनाती है और उसको कंट्रोल करती है। तो ये एक समान डिस्ट्रीब्यूशन और डिसेंट्रलाइजेशन नहीं होगा। उम्मीद है आप समझ रहे हैं।
ये लिस्ट है कुछ क्रिप्टो टोकन्स की जो इस proof of work वाली ब्लॉकचेन पर बने हैं। बहुत सारे क्रिप्टो टोकन्स एक्सचेंज पर भी लिस्ट हुए हैं और लोग उनको पैसे देकर खरीदते हैं, वो भी बिना कोई कंसेप्ट समझे या बिना कोई उपयोगिता देखे कि खरीदने के बाद उसका करेंगे क्या, है ना। शायद बाद में रेट बढ़ने पर बेचेंगे ऐसा सोचते हैं, परंतु बड़ी वेल्स के प्लान के मुताबिक चल रहे इस जुए में अपनी मेहनत के पैसे गंवा देते हैं। हालांकि हम कोई भी क्रिप्टो पैसे से खरीदने की सलाह नहीं देते, ये सिर्फ जानकारी के लिए है। ये पिछले एक महीने के वो top twenty proof of work वाले क्रिप्टो की लिस्ट है जो उनके मार्केट कैप के आधार पर बनाई गई है। अब जानते हैं proof of work के कंसेप्ट की खामी को दूर करने के लिए दूसरा एक कंसेप्ट बना, proof of stake. 2012 में proof of stake का पहला कॉइन बना पीयर कॉइन। इस proof of stake concept में जो प्रोजेक्ट के मालिक होते हैं उनके पास शुरुआत के कॉइन रहते हैं, उनमें से कुछ कॉइन स्टेक करते हैं, यानी कॉइन्स का फिक्स डिपॉजिट करके वैलिडेटर बन जाते हैं। ब्लॉकचेन में नए ब्लॉक बनाने के लिए वो वोटिंग सिस्टम का उपयोग करते हैं, जिसे नए कॉइन बनते हैं वो उनको रिवॉर्ड के रूप में मिलते हैं। अब ज़्यादा कॉइन को वो एक्सचेंज पर बेचने के लिए रखते हैं। एक्सचेंज पर नए लोग उस कॉइन को खरीदते हैं और खरीदने वाले नए लोग अपने कॉइन को स्टेक करके वैलिडेटर बनते हैं। इस प्रकार मालिक दूसरे कॉइन होल्डर को वैलिडेटर के रूप में नियुक्त करते हैं। तो ज़्यादा कॉइन को होल्ड करने वाले, स्टेक करने वाले उस ब्लॉकचेन के सह मालिक हैं और वोटिंग के माध्यम से सामूहिक रूप से इसका भविष्य तय करते हैं। ये लिस्ट है proof of stake कंसेंसस पर बने क्रिप्टो कॉइन की। एक उदाहरण इथेरियम का देखते हैं। तो इथेरियम ब्लॉकचेन में आपको वैलिडेटर बनना है तो आपके पास कम से कम 32 इथेरियम होने चाहिए। 32 इथेरियम स्टेक करके वैलिडेटर बना जा सकता है। एक इथेरियम का भाव 1744 डॉलर है तो 32 इथेरियम का पचपन हज़ार आठ सौ आठ डॉलर होते हैं और उसको रुपये में कन्वर्ट करें तो 45 लाख रुपये से भी ज़्यादा हुए, जो साधारण इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता और ना ही वैलिडेटर बन सकता है। इथेरियम का नोड लगाने के लिए टेक्निकल ज्ञान चाहिए। जिसके पास इथेरियम नहीं है उसको नोड लगाने से भी कुछ मुनाफा नहीं मिलता। वैलिडेटर बनने के लिए इथेरियम स्टेक करने पड़ते हैं। तो इस प्रकार एक तरह से देखा जाए तो सिर्फ proof of stake consensus concept से ब्लॉकचेन सिस्टम पूर्ण रूप से सेंट्रलाइज्ड हो जाता है, क्योंकि अधिक पैसे वाले लोग या अधिक इथेरियम कॉइन रखने वाले लोग वैलिडेटर बनते हैं। proof of work और proof of stake की तुलना करें तो proof of work में ज़्यादा बिजली की खपत होती है। ट्रांजैक्शन कंफर्म करना स्लो है, क्योंकि पजल सॉल्व करने में और सभी नोड पर उसका कंफर्मेशन मिलने में 10 मिनट से 1 घंटे का समय लगता है। हालांकि सिस्टम की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कोई भी साधारण कंप्यूटर सिस्टम अकेला पजल सॉल्व नहीं कर सकता है। proof of work भरोसा पात्र है और बरसों तक चलता है। तो दूसरी ओर proof of stake में ट्रांजैक्शन थोड़ा फास्ट होता है, परंतु कॉइन का बंटवारा सबको एक समान तरीके से नहीं होता। अगर सब लोग अपना स्टेक वापस ले लेते हैं तो ये ब्लॉकचेन का अंत हो सकता है। ये proof of stake वाले क्रिप्टो की लिस्ट है। लोग उनको पैसे देकर खरीदते हैं, शायद स्टेक करने के लिए या बाद में बेचकर मुनाफा कमाने के लिए। ध्यान रहे, हम अभी भी कोई भी क्रिप्टो को पैसे से खरीदने की सलाह नहीं देते, ये सिर्फ जानकारी के लिए है। ये पिछले एक महीने के वो top twenty proof of stake वाले क्रिप्टो की लिस्ट है जो उनके मार्केट कैप के आधार पर बनाई गई है।
अब जानते हैं डेलीगेटेड प्रूफ ऑफ स्टेक में क्या होता है। DPoS जो है वो प्रूफ ऑफ स्टेक का थोड़ा एडवांस वर्जन है। उसमें यूज़र जो होते हैं वो अपने कुछ टोकन्स को एक पूल में भेजते हैं और 20 से लेकर 100 लोगों को डेलीगेट यानी प्रतिनिधि के स्वरूप में वोट देकर चुनते हैं और वो डेलीगेट्स ब्लॉकचेन में वैलिडेटर के तौर पर कार्य करते हैं। अगला ब्लॉक बनने पर उनको बदले में ट्रांजैक्शन फीस के स्वरूप में रिवॉर्ड टोकन मिलते हैं और वो डेलीगेट उनको उन यूज़र में बांट देते हैं जिनका वोट उनको मिला है। ज़्यादा कॉइन स्टेक किए हैं उनको ज़्यादा कॉइन मिलते हैं। एक तरह से ये लोकतंत्र जैसा तरीका है। जैसे लोकशाही में नागरिक वोट देकर कुछ अधिकारियों को चुनते हैं, ठीक उसी प्रकार यहाँ होता है। DPoS कंसेंसस के लाभ के साथ कुछ गैरलाभ भी हैं, जैसे कि नेटवर्क के प्रभावशाली संचालन और निर्णय लेने के लिए ईमानदार प्रतिनिधियों को नियुक्त करने की आवश्यकता होती है। दूसरा गैरलाभ है कम डेलीगेटर से नेटवर्क का सेंट्रलाइजेशन भी हो सकता है, यानी पूर्ण तरीके से डिसेंट्रलाइज सिस्टम नहीं रहेगा। और तीसरा है जिस यूज़र ने कम कॉइन स्टेक किए हैं वो लोग यह सोचकर वोट नहीं देंगे कि उनका वोट गिना ही नहीं जाएगा। इस DPoS पर बने हुए ये कुछ टोकन हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। इन सब ब्लॉकचेन में उनके डेलीगेट्स यानी चुने हुए प्रतिनिधियों की संख्या दिखाई है। अब लास्ट में एक और कंसेंसस के बारे में जान लेते हैं जो Pi network में भी उपयोग में आता है। हाँ, अब मजा आएगा ठाकुर, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। नाम है Byzantine Fault Tolerance BFT। इसमें ज़्यादा पावरफुल कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई इन्वेस्टमेंट करके ज़्यादा कॉइन स्टेक करके वैलिडेटर बनने की ज़रूरत है। BFT में सब लोग मिलकर एक निर्णय पर सहमत होते हैं जिसमें बहुमत जीतता है। चलो एक उदाहरण से समझते हैं कि एक गांव में चार परिवार एक बार निर्णय लेते हैं कि किसी शहर में होटल में खाना खाने जाना है, तो चारों परिवार के मुख्य सदस्य एक दूसरे को मैसेज करके यानी अपना पसंदीदा शहर बताते हैं और एक डिसीजन पर पहुंचते हैं कि कौन से शहर में जाना है। तो वो निर्णय के आधार पर एक्शन होता है और वो शहर में जाते हैं। अब सोचो उस गांव के दूसरे पचास परिवार भी इस सिस्टम में शामिल होना चाहते हैं, जिनमें से एक उस गांव में रेस्टोरेंट चलाता है और दूसरा उस गांव का रसोइया है जो कैटरिंग का काम भी करता है। चलो फिर से कोई शहर की अच्छी होटल में खाना खाने के लिए जाने का आयोजन करना है, तो सिस्टम के अनुसार सब लोग एक दूसरे को मैसेज करके बताते हैं, परंतु इस बार गांव का वो रेस्टोरेंट वाला भैया और वो रसोइया कैटरर्स ऐसा मैसेज दूसरों को करते हैं कि अपने ही गांव में हम ऐसा खाना बना सकते हैं, उसके लिए शहर जाने की ज़रूरत नहीं। तो अब इससे क्या होगा कि सब किसी एक निर्णय पर नहीं पहुंच सकेंगे। इस प्रकार सिस्टम में फॉल्ट आ गया, यानी कुछ दोष का जन्म हुआ। ये तो पचास परिवारों को जोड़ने से ऐसा हुआ। सोचो बड़े पैमाने पर लोग इस सिस्टम में जुड़ते हैं और कुछ लोग अपना अलग-अलग मंतव्य देते हैं, तो कैसे किसी एक डिसीजन पर पहुंचा जाए? यानी ऐसे दोषों को छोड़ के सर्वसहमति से एक डिसीजन लेने में कैसे आगे बढ़ें और सभी फिर से शहर में खाने के लिए जाएं। और ये तो बार-बार होने वाला है। तो इसके लिए वोटिंग में मेजॉरिटी विंस यानी चुनाव में बहुमत जीतता है, उस तरीके से काम लिया जाता है।
तो रेस्टोरेंट वाले भैया के मंतव्य पर दूसरे लोग ध्यान नहीं देते या अवगणना करते हैं और वही बात दूसरों को मैसेज नहीं करते, जिसकी वजह से एक फाइनल डिसीजन तक जल्दी से पहुंचा जा सकता है। देखिए, शहर कोई भी हो सकता है, परंतु फाइनल डिसीजन का आना बहुत महत्वपूर्ण है। ये कुछ टोकन्स है जिसमें बीएफटी कंसेंसस का उपयोग होता है। कुछ प्रोजेक्ट एक से ज़्यादा कंसेंसस का उपयोग करते हैं और नए नए प्रोजेक्ट भी बनते रहते हैं। पाई के व्हाइट पेपर में पहली पीढ़ी क्रिप्टो करेंसी के प्रॉब्लम्स के बारे में लिखा है। ज़्यादा कंप्यूटर पावर और पैसों का सेंट्रलाइजेशन होने की वजह से आम इंसान का क्रिप्टो करेंसी तक पहुंच पाना मुश्किल था। उसके सॉल्यूशन में बताया है कि Pi network Stellar consensus protocol पर काम करता है, जो फेडरेटेड बाइजेंटाइन एग्रीमेंट का उपयोग करता है। आप सिर्फ एक मोबाइल से बिना इन्वेस्टमेंट किए फ्री में पाई का माइनिंग कर सकते हैं। पाई में चार तरह के रोल हैं जिससे पाई की माइनिंग का रेट बढ़ता है और ज़्यादा रिवॉर्ड्स पा सकते हैं। पायोनियर, कंट्रीब्यूटर, एम्बेसडर और नोड। पाई के सिस्टम में फॉल्टी होना, उसका मतलब है पायोनियर के तौर पर माइनिंग नहीं करना, कंट्रीब्यूटर के तौर पर सिक्योरिटी सर्कल नहीं बनाना या रेफरल टीम में अन्य लोगों को नहीं जोड़ना, या फिर नोड नहीं चलाना या नोड का बंद होना, इस प्रकार दोषपूर्ण होना। अब ऐसे दोषों को छोड़ के सर्वसहमति से सिस्टम एक डिसीजन लेने में आगे बढ़ेगा और ब्लॉकचेन में एक नया ब्लॉक बनाएगा। ब्लॉकचेन चलाने में किसी प्रकार का फॉल्ट आता है, यानी कुछ नोड के डाउन होने पर भी सिस्टम तो अपना काम करना जारी रखेगा। अब इस बीएफटी कंसेंसस में एक खतरा है कि अगर कोई इंसान एक से ज़्यादा आईडी या बहुत सारी फेक आईडी बनाकर नेटवर्क में घुस जाता है तो बाकी लोगों से ज़्यादा रिवॉर्ड्स पा सकता है। एक इंसान अनेक डुप्लीकेट आईडी से एंट्री लेकर वो सभी आईडी से वोट देकर ज़्यादा कॉइन बना सकता है। तो इसके लिए ही KYC ज़रूरी है, ताकि ऐसी फर्जी आईडी से, नकली आईडी से सिस्टम को नुकसान होने से बचाया जाए। पाई में पूरी दुनिया के लोग शामिल हुए तो सबकी KYC उनके देश के वैलिड आईडी कार्ड से होगी। ये काम मुश्किल ज़रूर है, परंतु इसको आसान बनाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग किया गया है, जो धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव करता जाएगा और उसके लिए कुछ समय भी लगेगा। हे पायोनियरों, उम्मीद है इतना तो समझ में आया होगा कि बिटकॉइन और इथेरियम जैसे क्रिप्टो रोज़मर्रा की ज़िंदगी जीने वाले आम इंसान के बस की बात नहीं। इसलिए बहुत लोग मोबाइल से फ्री में माइनिंग होने वाले क्रिप्टो की ऐप इंस्टॉल करके माइनिंग शुरू करते हैं। चलिए एक लिस्ट देखते हैं जिनमें से आप भी कुछ टोकन्स माइन करते होंगे या बनाते होंगे। अल्फा, एंटाइस नेटवर्क, अराइज, आर्या, आतोशी, अवायु जो कि अभी नया आया है, बी लव, बैटल स्टीड, BCL और बी नेटवर्क। उसके बाद है बिलजी, बिशोमा, बॉन्डेक्स, BOTC, cat star, चिटमून, core coin, candy, cake core और ईगल। फिर है फॉक्स कॉइन, गागा नोड, गामी टोकन, हैथर, आइस जो कि अभी टेस्टनेट में चल रहा है, कीबो, कॉइनॉक्स, कू कॉइन, ला टोकन और लियो। फिर है लवली टोकन, माल्डोरिनी, मिंटेक्स, मोग नेटवर्क, OEX यानी कि ओपन एक्स, और शायद ये भी आपका पसंदीदा होगा ओमेगा नेटवर्क, वन नेटवर्क, पाइकू, प्रीमल, पंक पांडा, रेमिटानो जो पिछले साल आया था, PXR, Sidra coin, Star network, Sui friends, super X, TC coin, Temzu, time stop यानी कि टाइम टोकन और टीटी कॉइन। अब ये तकरीबन 50 प्रोजेक्ट में से सबको मोबाइल में माइनिंग करना शायद आप पसंद नहीं करेंगे। तो फिर करना क्या है? पहले रिसर्च करना है। देखिए, बहुत लोग इंटरनेट के माध्यम से अलग अलग क्रिप्टो टोकन के बारे में जानते रहते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको भी कुछ ज्ञान प्राप्त हुआ होगा। तो अपने पसंदीदा ब्लॉकचेन प्रोजेक्ट के बारे में पहले जानें और जो मन को सही लगे, यानी भविष्य में कुछ फ़ायदा होने की संभावना लगे, तो शांत मन से, धैर्य से उसका माइनिंग शुरू करें। परंतु हाँ, ऐसे प्रोजेक्ट ढूंढें जिसमें कोई इन्वेस्टमेंट ना हो, क्योंकि बहुत लोग क्रिप्टो के नाम पर इन्वेस्टमेंट करवाते हैं और बाद में आपकी मेहनत की कमाई डूब जाती है। तो कमाई न डूबे इसलिए नया नया जानते रहें और मस्त रहें, metamitra से जुड़े रहें। मेरा मित्र metamitra. जय हिंद, जय भारत।